दोस्तों, टीवी सीरियल Anupama में ये देखा गया है कि Anupama को अब America के एक रेस्टोरेंट में नौकरी मिल जाती है और रेस्टोरेंट का मालिक भी उसके काम से काफ़ी खुश होता है। और अब Anupama यहाँ पर कस्टमर्स को खाना वगैरह जो है उसको सर्व करने का उसको काम मिल जाता है। इस दौरान दोस्तों एक लड़की से उसकी मुलाकात होती है। वो लड़की के साथ Anupama की बॉन्डिंग अच्छी हो जाती है। और यही नहीं, Anupama जब उस लड़की से बातचीत कर रही होती है तो वो जब खाना लेकर आती है Anupama, तो वो उसको मैम कहती है। Anupama उस लड़की को मैम कहती है, जबकि वो लड़की बोलती है कि प्लीज़ उसको मैम ना कहिए। और बाकायदा इस लड़की का जो नाम है वो श्रुति है। ऐसे में दोस्तों Anupama और श्रुति के बीच एक अच्छी बॉन्डिंग देखने को मिली है। अब ये लड़की बोलती है Anupama को कि आपका नाम क्या है, तो जैसे Anupama अपना नाम बताने वाली होती है, इसी बीच और इसी दौरान दोस्तों श्रुति का कॉल आ जाता है और बाहर चली जाती है। Anupama उसके पीछे पीछे बाहर जाती है और खिड़की से देखने की कोशिश करती है कि आखिर ये लड़की किससे मिलने गई है। तो ऐसे में दोस्तों वो लड़की अनुज को गले लगाती है, लेकिन Anupama जैसे ही इस चीज़ को देखने वाली होती है तब तक बीच में कोई आ जाता है। अब दोस्तों यहाँ पर ये समझने वाली बात है कि क्या मेकर्स ने श्रुति को यहाँ पर अनुज की दूसरी पत्नी के रूप में, यानी कि उसके सेकंड वाइफ के रूप में प्रेजेंट किया है। और दोस्तों आपको मैं बता दूं कि Anuj Kapadia ने हाल ही में एक इवेंट के दौरान अपनी छोटी बेटी, यानी कि जिसका नाम छोटी अनु है, उसका इंट्रोडक्शन कराया था। लेकिन यहाँ पर छोटी अनु का छोटी अनु नाम नहीं रहेगा, बल्कि उसका नाम आद्या हो जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पर सबसे बड़ी बात यह है कि इस प्रोमो में जिस लड़की को दिखाया जा रहा है वो लड़की खुलेआम अनुज से प्यार कर रही है। और अगर दोस्तों अनुज ने America में जाकर दूसरी शादी कर ली है तो ये फैंस के लिए एक मजेदार ट्विस्ट होने वाला है। और दोस्तों यहाँ पर मोड़ क्या आता है कहानी में, ये भी दिलचस्प होगा देखने के लिए। दोस्तों मेकर्स ने मुझे लगता है कि कहानी को जारी रखने के लिए कुछ ना कुछ इसमें दिलचस्प बातें जोड़ी हैं और अनुज और Anupama की कहानी को किस तरीके से रिलेट किया जाएगा ये बात तो आने वाले टीवी सीरियल्स के अंदर ही आपको पता चल पाएगी। वहीं अभी तक ये दिखाया गया था कि Anupama जब रेस्टोरेंट में काम कर रही होती है तब उसकी मुलाकात एक शेफ से होती है जो कि भारतीय होता है। अब यहाँ पर दोस्तों ये भी कहा जा रहा है क्या पता इस शेफ के साथ Anupama का अफेयर होगा, क्योंकि अनुज तो ऑलरेडी गर्लफ्रेंड्स के साथ जो है वो इंगेज हो रहा है। तो ऐसे में ये जो भारतीय शेफ है वो शायद Anupama के क्लोज आएगा। ये इस टीवी सीरियल में देखने को मिल रहा है, खास करके प्रोमो में। और ये जो भारतीय शेफ होगा वो अपनी दुख भरी कहानी Anupama को सुना रहा होगा। और दूसरी तरफ दोस्तों अनुज तो बेहद खुश है और उसे आप समझ सकते हैं कि उसकी जिंदगी में एक नया चैप्टर जुड़ गया है और वो बिल्कुल बदल चुका है। दोस्तों America में Anuj Kapadia एक टैलेंट मैनेजमेंट कंपनी चला रहा है और हाल ही में एक इवेंट के लिए उसे किसी मॉडल की जरूरत थी जो उसे नहीं मिल पाता, तो वो खुद ही मॉडल बनकर आ जाता है। और उससे जब मीडिया पूछती है कि आपने इतने कम वक्त में America में कामयाबी कैसे हासिल कर ली, तो Anuj Kapadia इसमें जो क्रेडिट है वो Anupama को ना देकर बल्कि अपनी बेटी जिसका नाम आध्या है उसका नाम लेगा। अब दोस्तों सवाल ये उठता है कि आखिर छोटी कहाँ है, क्या ये आध्या ही छोटी है या फिर पाँच साल के अंदर अनुज का कुछ ऐसा रिलेशन था कि उसकी एक और बेटी हो गई है।
ये चीज़ दोस्तों सोचने वाली है। वैसे आपको क्या लगता है कि आध्या कौन हो सकती है? क्या ये वो छोटी अन्नू हो सकती है या फिर अनुज की कोई नई बेटी हो सकती है? फिलहाल आपको क्या लगता है कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएगा। मिलता हूं नए वीडियो के साथ, ख्याल रखेगा अपना। वीडियो को लाइक शेयर जरूर कीजिएगा। Stay tuned, good bye.